Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। Miscellaneous current affairs revision का ये हमारा तीसरा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम नवंबर महीने के मिसलेनियस current affairs को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का first important article
climate change disclosure law के बारे में है। न्यूजीलैंड ने इस संबंध में एक कानून पास किया है और दुनिया में ये ऐसा पहला देश बन गया है जो इस संबंध में कानून पास कर रहा है। अब भला इस कानून में है क्या? बहुत ही आसान सा कानून है। उनके फाइनेंशियल सेक्टर में जो भी एंटिटीज इन्वॉल्व हैं, कंपनीज इन्वॉल्व हैं, उनसे कहते हैं कि आप ये बताइए कि आपको क्या लगता है क्लाइमेट चेंज होने की वजह से आपकी कंपनी के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा, आपको क्या नुकसान हुआ है। इस कानून का नाम उन्होंने कुछ रखा है, अपने काम का तो नहीं है, बट बोल देता हूं, financial sector climate related disclosure and other matters amendment bill. ऐसा कोई कानून किसी देश में आया है, ये एग्जाम्पल के तौर पे आप इस्तेमाल कर पाएंगे। बिल में जो भी बैंक्स हैं या फिर इंश्योरर्स हैं, फर्म्स हैं या इन्वेस्टमेंट मैनेजर्स हैं, उन्हें बताना होगा कि क्लाइमेट चेंज का उनके बिजनेस पर क्या प्रभाव पड़ा हुआ है। जो फर्म है वो अपने इन्वेस्टमेंट को भी असेस करेंगे और कंपनी को भी इवेल्युएट करेंगे कि इन्वायरमेंटल इंपैक्ट उन्हें कैसे प्रभावित कर रहे हैं। फर्दर उन्हें यह भी बताना होगा कि जो नुकसान हुआ है उसका रिस्क उनके ऊपर कितना है और उसे वो कैसे मैनेज कर रहे हैं। जो डिस्क्लोजर है उसके जो स्टैंडर्ड्स हैं वो उनकी कोई एक्सटर्नल रिपोर्टिंग बोर्ड है वो डिसाइड करेगा, हम क्या करेंगे जान के। जो डिस्क्लोजर है वो 2023 से वहां की कंपनियों के लिए मैंडेटरी हो जाएगा। इसका फायदा ये होगा कि मान लीजिए आप इन्वायरमेंटल क्वेश्चन कोई मीन्स वगैरह में भी डील कर रहे हैं और आप कोई वे फॉरवर्ड देना चाहते हैं, तो आप ये कह सकते हैं कि क्लाइमेट चेंज का प्रभाव इंडिया में एंटिटीज के ऊपर क्या पड़ रहा है, इस संबंध में भारत को न्यूजीलैंड जैसा ही कोई लॉ लाना चाहिए। तो आप उनका एक एग्जाम्पल दे देंगे, आपका काम हो जाएगा। इसके पहले कि हम आगे बढ़ें, थोड़ी सी जानकारी लेते हैं तेजस के बारे में। हार्डवर्क बीट्स डेस्टिनी। इस कोर्स के जरिए आप 250 से अधिक घंटों के वीडियो लेक्चर्स में अपने Prelims 2022 की प्रिपरेशन कर सकते हैं। एनसीईआरटी के जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो आपके इस कोर्स में कवर हो जाएंगे। Prelims की स्ट्रेटजी को संज्ञान में लेकर आपकी क्लासेस को प्रिपेयर किया गया है। 500 दिनों का सब्जेक्ट वाइज current affairs का लेक्चर इसमें इंक्लूड कर दिया गया है। रेगुलर टॉपिक बेस्ड टेस्ट होंगे। 15 फुल लेंथ टेस्ट भी इसका हिस्सा है। Prelims का स्टडी मटेरियल और डेडिकेटेड मेंटोरशिप इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर आप इस कोर्स को अवेल करते हैं तो सी सैट के लेक्चर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाते हैं। इन कोर्सेज को अवेल करने के लिए आपको जाना होगा video dot onlyias dot in पे, या फिर आप कॉल कर सकते हैं किसी डाउट के लिए 7007931912 पे, या फिर मेल कर सकते हैं info at the rate onlyias dot com पे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल डेयरी सहकार स्कीम के बारे में है। यूनियन मिनिस्टर ऑफ कोऑपरेशन ने अभी हाल ही में इस स्कीम को लॉन्च किया है। सहकार यानी कि कोऑपरेट करना, ताकि अगर आप कोऑपरेट करते हैं तो और बेहतर तरीके से काम किया जा सकता है। डेयरी सेक्टर के लिए है मामला, सिंपल सा इतना है, विजन ये है कि हम कोऑपरेशन के जरिए प्रॉस्पेरिटी लेकर आएंगे। फ्रॉम कोऑपरेशन टू प्रॉस्पेरिटी, जितना ज्यादा कोऑपरेशन इनहेंस होगा प्रॉस्पेरिटी उतनी ज्यादा बढ़ेगी। कौन इंप्लीमेंट करेगा इस स्कीम को? इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन के तहत ही काम करती है, तो एनसीडीसी।
डेयरी सहकार के तहत फाइनेंशियल सपोर्ट भी दिया जाएगा। ये फाइनेंशियल सपोर्ट एनसीडीसी ही देगा, यानी कि नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन। ये फाइनेंशियल सपोर्ट किस लिए दिया जाएगा? बोवाइन डेवलपमेंट के लिए, जो मवेशी होते हैं उनके डेवलपमेंट के लिए, मिल्क प्रोक्योरमेंट के लिए, जो भी मिल्क प्रोडक्ट है उनके प्रोसेसिंग के लिए, क्वालिटी एश्योरेंस के लिए, वैल्यू एडिशन के लिए, branding, packaging, marketing, transportation, milk storage और मिल्क प्रोडक्ट के स्टोरेज के लिए भी पैसे दिए जाएंगे। जो और इनिशिएटिव्स चल रहे हैं डेयरी फील्ड में, जो चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट का हो या फिर यूनियन गवर्नमेंट का हो, उनको एक साथ कन्वर्ज किया जाएगा। फर्दर अगर इसके डेवलपमेंट के लिए कोई कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत पैसे आ रहे हैं तो ऐसे इनिशिएटिव्स को भी इस स्कीम के तहत कन्वर्ज कर दिया जाएगा ताकि एक होलिस्टिक तरीके से डेवलपमेंट किया जा सके इस पूरे सेक्टर का। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल आयुष्मान सीएपीएफ के बारे में है। आसान है। सीएपीएफ का मतलब होता है central arm police force. Ayushman Bharat scheme सरकार की है जिसके तहत उन्होंने प्लान बनाया था कि हम 50 करोड़ लोगों को हेल्थ इंश्योरेंस देंगे 5 लाख पर एनम का। एक्चुअली में यहाँ पे 10 करोड़ फैमिलीज को कवर किया गया है, ठीक है। तो अभी इसे एक्सटेंड कर दिया गया है सभी प्रकार के सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस के लिए। ये ज्वाइंट इनिशिएटिव है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का, हेल्थ मिनिस्ट्री का और नेशनल हेल्थ अथॉरिटी का। इसमें सभी प्रकार की सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स की जो सर्विसेज हैं वो इंक्लूड हो जाएंगी, जैसे कि Assam rifles, border security force BSF, Sashastra Seema Bal SSB, central reserve police force CRPF, central industrial security force CISF, national security guard यानी कि एनएसजी और Indo Tibetan border police ITBP. ना केवल ये पर्सनल बल्कि इनके फैमिली मेंबर भी आयुष्मान भारत का हिस्सा बन जाएंगे और इन पेशेंट और आउट पेशेंट केयर अवेल कर सकेंगे उन सभी हॉस्पिटल्स में जो आयुष्मान भारत पीएम जय के तहत आते हैं, ठीक है। आर्टिकल हर घर दस्तक कैंपेन के बारे में है। नाम से ही समझ में आ रहा है जैसे कोई आपके घर पर आकर आपका दरवाजा खटखटाए या दस्तक दे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी लॉन्च किया है हर घर दस्तक कैंपेन। अब ऐसी क्या जरूरत आन पड़ी कि सरकार आपके घर का दरवाजा खटखटाएगी? वैसे तो कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन काफी तेजी से चला और बहस बहुत सारे लोगों ने वैक्सीन ली भी, लेकिन कई सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अभी तक कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का एक भी डोज नहीं लिया है। कई सारे जिले ऐसे हैं जहां पर वैक्सीनेशन ड्राइव काफी कमजोर रही है और लोगों ने वैक्सीन नहीं ली है। ऐसे डिस्ट्रिक्ट को पुअर परफॉर्मिंग डिस्ट्रिक्ट कहा गया है। तो जो भी डिस्ट्रिक्ट यानी कि जिले पुअर परफॉर्मिंग डिस्ट्रिक्ट की कैटेगरी में आते हैं, वहां पर गवर्नमेंट के हेल्थ केयर वर्कर्स जाएंगे, लोगों से बात करके उन्हें वैक्सीनेशन देंगे। इसीलिए इस कैंपेन को लॉन्च किया गया है।
अभी तक कितने लोग वैक्सीनेट हो चुके हैं इंडिया में, हम बात करेंगे गवर्नमेंट डेटा की। गवर्नमेंट डेटा के अकॉर्डिंग जो भी एलिजिबल पॉपुलेशन है यानी 18 ईयर एंड अबव, उसमें 78% ऐसे लोग हैं जिन्होंने कम से कम कोविड नाइनटीन वैक्सीन का पहला डोज तो ले ही लिया है और 38% पॉपुलेशन ऐसी है जिन्होंने कोविड नाइनटीन वैक्सीन का दूसरा डोज भी ले लिया है। हमारा next article Lakhpati S H G women initiative के बारे में है। एस एच जी ये स्टैंड करता है सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए। मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ने लॉन्च किया है Lakhpati self help group women initiative. ध्यान दीजिएगा, फिर से बोलता हूं, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट का इनिशिएटिव है। लखपति वर्ड से स्पष्ट हो रहा है कि यहाँ पे जो सेल्फ हेल्प ग्रुप में काम करने वाले लोग हैं उन्हें लखपति बनाने की प्लानिंग चल रही है। लखपति बनने का मतलब ये होता है कि उनकी इनकम कम से कम 1 लाख तो हो। 1 लाख का महीना कुछ ज्यादा हो जाएगा। 1 लाख रुपए पर एनम की बात चल रही है यहाँ पर। इस इनिशिएटिव के जरिए जो रूरल सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं, गांवों में जो सेल्फ हेल्प ग्रुप काम करते हैं, जहां पर कुछ लोग आपस में इकट्ठा होते हैं, कोई एक कॉमन काम स्टार्ट करते हैं जिसकी मदद से सभी को फायदा होता है। इसमें जो महिलाएं इन्वॉल्व हैं उनकी एनुअल इनकम कम से कम 1 लाख रुपए की हो जाए। इसके लिए सरकार उनके सोर्स ऑफ इनकम को डाइवर्सिफाई करेगी। उनके पास एक से अधिक सोर्स हो इनकम के, वो एग्रीकल्चर के साथ साथ जुड़ी हुई सर्विसेज हो सकती हैं, लाइव स्टॉक वो मवेशी पाल सकते हैं, या फिर N T F P non timber forest products. Timber मतलब लकड़ी हो गया, जंगल से लकड़ी काटना अलाउड नहीं होता, लेकिन कुछ नॉन टिम्बर प्रोडक्ट भी हो सकते हैं, कोई फ्रूट हो सकता है, पत्ते हो सकते हैं, इनका इस्तेमाल करके भी इनकम अवेल की जा सकती है। तो इसके जरिए हम जो एस एच जी में काम करने वाली महिलाएं हैं उनके सोर्स ऑफ इनकम को डाइवर्सिफाई करेंगे ताकि उनके पास ज्यादा पैसे बचें। इसके जरिए 25 million, 25 million rural self help group women को अगले 2 सालों तक लाइवलीहुड सपोर्ट देने की बात की जा रही है। जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो building climate resilience in Asia Pacific region report के बारे में है। नाम से स्पष्ट है ये एक रिपोर्ट है। अब यहां पर एक बात और क्लियर है कि ये एशिया पैसिफिक रीजन से यानी कि क्षेत्र से संबंधित एक रिपोर्ट है। यहां पे बात की जा रही है क्लाइमेट रिजिलियंस की। क्लाइमेट रिजिलियंस का क्या मतलब होता है? रिजिलियंस का मतलब होता है किसी भी चीज को सहने की क्षमता। क्लाइमेट चेंज हो रहा है, क्लाइमेट चेंज की वजह से कई सारी चीजों पे निगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है, इंक्लूडिंग एग्रीकल्चर। तो क्या हमारा एग्रीकल्चर क्लाइमेट चेंज के इंपैक्ट को सहने की क्षमता रखता है? उसे ही कहा जाएगा क्लाइमेट रिजिलियंस। अगर ये क्षमता नहीं है तो हम उसे बिल्ड करेंगे। इस रिपोर्ट में यही बात की गई है कि हम कैसे एशिया पैसिफिक रीजन में क्लाइमेट रिजिलियंस को और बेहतर कर सकते हैं। इस रिपोर्ट को पब्लिश किया गया है international fund for agricultural development के द्वारा, जिसे आप आईफैड भी बोल सकते हैं। एशिया पैसिफिक रीजन में अगर आप ध्यान दें तो दुनिया की जो भी पुअरेस्ट पॉपुलेशन है, ऐसे लोग जो बहुत ही गरीब हैं, उसके टू थर्ड लोग आपको एशिया पैसिफिक रीजन में मिलेंगे। मतलब दुनिया का ये एक ऐसा हिस्सा है जहां पर गरीबी कंपैरेटिवली ज्यादा है। क्लाइमेट चेंज की वजह से एडिशनल थ्रेट आता है, क्लाइमेट बदल रहा है, उनके पास जो थोड़े बहुत आजीविका के साधन हैं वो भी छिन जाएंगे। एग्रीकल्चर सबसे ज्यादा प्रभावित होगा। जो मार्जिनलाइज्ड लोग हैं वो अक्सर खेती पर, कृषि पर निर्भर होते हैं। क्लाइमेट चेंज की वजह से अगर वो प्रभावित होता है तो उनकी आजीविका चली जाएगी, उनका लाइवलीहुड छिन जाएगा। यूएन स्केप के मुताबिक क्लाइमेट, वेदर और जियोफिजिकल हैजार्ड, जो कई सारे हजार्डस इवेंट होते हैं, डिजास्टर्स आते हैं, उनसे लगभग 780 बिलियन डॉलर का नुकसान हर साल एशिया पैसिफिक रीजन को सहना पड़ता है। ASAP के बारे में बात करते हैं, adaptation for small holder agriculture programme के बारे में। आईफैड ने ही इस प्रोग्राम को 2012 में लॉन्च किया था। आईफैड वही संस्था है जिसने इस रिपोर्ट को निकाला है, international fund for agricultural development. ये एग्रीकल्चर के डेवलपमेंट में वर्क करते हैं। 2012 में इन्होंने इस प्रोग्राम को तैयार किया था। फ्लैगशिप प्रोग्राम है इनका, जहां पर ऐसे लोगों के लिए प्रयास किया जाता है जिनके पास खेती की कम जमीन है। इन्हें आप स्मॉल होल्डर फार्मर बोलते हैं, जिसके पास 2 एकड़, 1 एकड़ से भी कम खेती की जमीन है। 41 देशों में जो ऐसे किसान हैं जिनके पास बहुत कम जमीन है और क्लाइमेट चेंज की वजह से उन्हें और भी नुकसान हो रहा है, तो जो क्लाइमेट चेंज को काउंटर करने के लिए फंड मिलता है उसको ये डाइवर्ट करते हैं मार्जिनलाइज्ड फार्मर्स को, ताकि वो बढ़िया खेती कर सकें। बांग्लादेश, भूटान, कंबोडिया, लाओस, नेपाल और वियतनाम में किसानों को इसका फायदा मिला है। फर्स्ट फेज में यह प्रोग्राम 2012 से 17 के बीच में चला था। अब इसका नेक्स्ट फेज लॉन्च करने की तैयारी चल रही है। नाम दिया जाएगा ASAP plus, क्योंकि ये नया इनिशिएटिव होगा, उसका एक्सटेंडेड वर्जन होगा, enhanced adaptation for small holder agriculture programme. यहां पर जो फोकस होगा वो वुमेन और यंगस्टर्स पे सबसे ज्यादा होगा। हमारा next article L Z T F L one के बारे में है। भला ये अजीब सी चीज क्या है? अच्छा, आपने एक बात को ध्यान में दिया या नहीं, कोविड नाइनटीन दुनिया के लगभग हर हिस्से में फैला, लेकिन कुछ जगहों पर बहुत बड़ी संख्या में लोग मारे गए, जबकि कुछ जगहों पर कम लोगों की मौत हुई। ये वेरिएशन क्यों हुआ? जबकि वायरस वही है, उसके स्ट्रेन्स लगभग हर जगह वैसे फैले, तो कुछ जगहों पर लोगों का ज्यादा मरना और कुछ लोगों का कम मरना, ऐसा क्यों हुआ? पोस्ट एनालिसिस चल रहा है। पोस्ट एनालिसिस में ही ये पाया गया। एक और भी अगर आप देखेंगे तो साउथ एशिया के रीजन में जो भी कंट्रीज हैं वहां पर डेथ रेट ज्यादा है। हालांकि उसका एक कारण वहां का वीक मेडिकल इंफ्रा भी रहा है, वहां की वीक सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन भी रही है, लेकिन कुछ और भी हो सकता है कि साउथ एशिया में लोगों के जान जाने की दर ज्यादा रही comparison to other part of the world. Researchers जो बिलोंग करते हैं medical research council Weatherall institute of molecular medicine, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड का हिस्सा है, उन्हें अभी कुछ मिला है। उन्हें मिला है एक जीन। उस जीन को ही नाम दिया गया है L Z T F L one. उनका यह कहना है कि ये जीन रिस्पॉन्सिबल है कि कुछ जगहों पर या कुछ कम्युनिटीज में लोगों की ज्यादा जान गई। उनका यह कहना है कि ऐसे लोग जिनकी एंसेस्ट्री साउथ एशिया से है, मतलब जिनके पूर्वज या वंशज साउथ एशिया से बिलोंग करते थे, उनमें 60% लोगों में ये जीन पाया जाता है। और जिन भी लोगों में ये जीन पाया जाता है उनकी रेस्पिरेटरी सिस्टम में कोविड नाइनटीन के दौरान ज्यादा प्रॉब्लम आई और इसीलिए उनकी जान भी ज्यादा गई। इसीलिए जब सेकेंड वेव इंडिया में आया तो वो काफी हार्मफुल रहा और साउथ एशिया में लोगों की काफी ज्यादा जान गई। इनफैक्ट यूके में जो साउथ एशियन एंसेस्ट्री से बिलोंग करने वाले लोग थे उनकी जान ज्यादा गई है। ये एनालिसिस में निकल के आया है। इसका मतलब ये है कि जो जीन है वो एक इंडिविजुअल के लंग्स को वायरस के प्रति रिस्पॉन्ड करने को लेकर थोड़ा वीक बना देता है, जिससे कोविड नाइनटीन में उनकी जान जाने का खतरा लगभग दोगुना होता है। लेकिन एक बात और निकल के आई कि ये जो जीन है ये केवल लंग्स को प्रभावित कर रहा है, बॉडी के इम्यून सिस्टम को नहीं। इसीलिए वैक्सीन तो उन पर भी उतनी ही कारगर होगी जितनी कि बाकियों पर। ऐसे रिसर्चेस का क्या फायदा होता है? फायदा ये होता है कि अगर हमें पता है कि इस प्रकार के जीन से लोगों की जान जाने का खतरा बढ़ता है तो हम ऐसे लोगों को टारगेट करके पहले वैक्सीन दे सकते हैं ताकि हम आने वाले खतरे से बच सकें। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल नॉन मुस्लिम्स को सिविल मैरिजेस के लिए अलाउ कर दिया गया है यूएई में, उसके बारे में है। अबू धाबी जो कि यूएई का एक एमिरेट है, एक क्षेत्र है, कई सारे एमिरेट्स को मिलाकर बनता है यूएई नाम का एक देश। उसमें कई सारे एमिरेट्स हैं और उन्हीं में से एक एमिरेट है अबू धाबी। ये है मैप में यूएई, यहां पर है ओमान, ये है सऊदी अरेबिया और ये है यमन। यूएई के मैप को बड़ा करते हैं। यहां पर इसका एक बहुत ही बड़ा एमिरेट आपको अबू धाबी दिख रहा होगा। इसके अलावा ये है दुबई, ये है शारजा। अबू धाबी ने अभी सिविल मैरिजेस अलाउ कर दी है ऐसे लोगों को जो नॉन मुस्लिम्स हैं। नॉन मुस्लिम्स अब मैरी कर सकते हैं, डाइवोर्स भी कर सकते हैं और बच्चे की कस्टडी भी ले सकते हैं अबू धाबी में। ये जो नया लॉ अभी तैयार किया गया है उसके तहत अब इससे काफी ज्यादा फायदा हो जाएगा जो नॉन मुस्लिम्स वहां पर शादियां करना चाहते हैं उनके लिए। और आने वाले समय में अबू धाबी एक वेडिंग डेस्टिनेशन भी बन सकता है। इसके माध्यम से जो अबू धाबी है वो ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इनहेंस करने की कोशिश करेगा। कई सारे ऐसे देश हैं जहां पर जाकर लोग शादियां करना पसंद करते हैं। अब अबू धाबी भी ऐसी एक लोकेशन बन सकता है। इसके पहले तक यूएई में भी बाकी गल्फ कंट्रीज की तरह ही जो शादी या फिर डाइवोर्स के प्रावधान हैं वो इस्लामिक शरिया प्रिंसिपल्स पर बेस्ड होते थे, लेकिन ये बदलाव काफी पॉजिटिव रहेगा। हमारा next article global drug policy index के बारे में है। ड्रग्स के केसेस हाल फिलहाल में इंडिया में भी बहुत ज्यादा न्यूज में है। आपने देखा कि शाहरुख खान के बेटे आर्यन का जो केस था वो बहुत ही ज्यादा हाईलाइट हुआ था।
इस दौरान एक और इंडेक्स न्यूज में आया है जो ड्रग्स से ही संबंधित है, ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स। इसे संडे को रिलीज किया गया। हार्म रिडक्शन कंसोर्टियम ने इस इंडेक्स को तैयार किया है। ये इस प्रकार का कोई पहला इंडेक्स है जो इस बात को एनालाइज करेगा कि दुनिया भर में जो देश हैं वहां पर ड्रग्स को लेकर कैसी पॉलिसीज हैं और जो लोग इसकी चपेट में आते हैं उनको लेकर क्या प्रावधान है। यहां पर डेटा ड्रिवन ग्लोबल एनालिसिस किया गया है। यहां पर दो बातों को आधार बनाया गया है। पहला, ऑन पेपर क्या है। ऑन पेपर होने का मतलब यह है कि वहां पर लॉज कैसे हैं, और दूसरा ऑन ग्राउंड सिचुएशन क्या है, मतलब कि जो भी लॉज बनाए गए हैं उनका इंप्लीमेंटेशन क्या है। तो मतलब लॉज एंड उनका इंप्लीमेंटेशन, इन दोनों बातों को आधार बनाकर इस पॉलिसी इंडेक्स को तैयार किया गया है। यहां पर पांच बड़े डायमेंशंस कवर किए गए हैं, जैसे कि क्रिमिनल जस्टिस का मैकेनिज्म क्या है, एक्सट्रीम रिस्पॉन्स कैसे लिए जाते हैं ड्रग्स के केसेस में, हेल्थ और हार्म रिडक्शन के लिए क्या प्रावधान है, इंटरनेशनली कंट्रोल्ड मेडिसिन्स कितनी एक्सेसिबल हैं ऐसे लोगों के लिए जो ड्रग्स के लती हो गए हैं या आदती हो गए हैं, क्या उन्हें उससे बाहर निकालने के प्रयास किए जाते हैं, और डेवलपमेंट का क्या मैकेनिज्म है। जैसे कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिन्हें उगाया जाता है कुछ मेडिसिनल पर्पस से, लेकिन उन्हीं का इस्तेमाल ड्रग्स बनाने के लिए भी किया जाता है। तो क्या हम किसी ऐसे अल्टरनेटिव की तलाश कर रहे हैं जिसके माध्यम से हम इन प्लांट्स को एलिमिनेट कर सकें मेडिसिन इंडस्ट्री में, ताकि ड्रग्स की समस्या से भी निजात पाया जा सके। की पॉइंट ये है कि नॉर्वे, न्यूजीलैंड, पुर्तगाल, यूके और ऑस्ट्रेलिया टॉप फाइव पर हैं। सबसे नीचे ब्राजील, युगांडा, इंडोनेशिया, कीनिया और मैक्सिको हैं। इंडिया की रैंक तीस देशों में अठारहवीं है।
हमारा next article Goa maritime conclave के बारे में है। कंक्लेव का क्या मतलब होता है? कॉन्क्लेव का मतलब होता है मीटिंग। ज्यादा टेक्निकल मत बनाइए इसे। गोवा मैरीटाइम कॉन्क्लेव मतलब गोवा मैरीटाइम मीटिंग। मीटिंग हुई होगी कुछ लोगों की, उसी के बारे में बात है। ये इस मीटिंग का तीसरा एडिशन था। इसे हेल्ड किया गया नेवल वॉर कॉलेज के द्वारा, जो कि गोवा में ही सिचुएटेड है। क्या ऑब्जेक्टिव रहा? अगर कुछ लोग आए हैं इकट्ठा मीटिंग करने के लिए तो एक कलेक्टिव विजडम शेयर होगी। फर्दर जो मैरीटाइम थॉट्स हमारे हैं उसके संबंध में हम कुछ पॉजिटिव आउटकम्स निकाल सकते हैं। थीम क्या रही? Maritime security and emerging non traditional threats, a case for proactive role for IOR navies. IOR का मतलब यहां पर है इंडियन ओशियन रीजन। आगे देखते हैं, इसे होस्ट किया गया है इंडियन नेवी के द्वारा under naval war college of Goa. कौन लोग मीटिंग में आए? नेवीज के जो चीफ हैं या फिर मैरीटाइम फोर्सेस के हेड्स। जो बारह इंडियन ओशियन रीजन वाली कंट्रीज हैं उन सभी लोगों ने इस कंक्लेव यानी कि मीटिंग में हिस्सा लिया।
गोवा मैरीटाइम कॉन्क्लेव ये सभी रीजनल स्टेक होल्डर्स को एक साथ लेकर आता है ताकि सभी लोग मिलकर स्ट्रेटजी को इंप्लीमेंट कर सकें। जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो इस इंटरेक्शन से बेनिफिट अवेल करते हैं और जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो भी अपनी राय दे देते हैं। ये सारी बातें आपने समझी। हमारा next article tele law on wheels campaign के बारे में है। टेलीलॉ देखिए एक प्रकार का मैकेनिज्म है जिसमें कई सारे लोग ऐसे होते हैं जो किसी केस में उलझ जाते हैं, उन्हें पता ही नहीं है कि क्या करना है, इस केस में क्या ज़रूरी बातें हैं, कैसे हम लीगल प्रोसीजर ऑप्ट करें। इन दैट केस कई सारे लॉयर्स ऐसे होते हैं जो ऐसे लोगों की मदद करना चाहते हैं। तो टेलीलॉ इनिशिएटिव ऐसे लॉयर्स जो ऐसे लोगों की मदद करना चाहते हैं और ऐसे लोग जिन्हें मदद चाहिए उन्हें एक साथ जोड़ देता है। इन दोनों ही लोगों को जोड़ने के लिए एक टेलीलॉ ऐप था जिसके माध्यम से ये आपस में कनेक्ट हो सकते हैं। फर्दर यहां पर अगर आप देखते हैं, ये टेलीलॉ मोबाइल ऐप है, ministry of law and justice ने इसे लॉन्च किया था ताकि जो बेनिफिशियरीज हैं वो पैनल ऑफ लॉयर्स के साथ कनेक्ट करके असिस्टेंस ले सकें। कई सारे ऐसे लोग हैं जो डायरेक्टली इंटरेक्ट नहीं कर सकते, अगर उन्हें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मदद दे दी जाए तो कितना अच्छा हो जाएगा। लेकिन अब लोगों को कैसे पता चलेगा, कितने लोग तो होंगे जिनके पास मोबाइल नहीं होगा, डिवाइस नहीं होगी, इंटरनेट नहीं होगा, तो वो इस इनिशिएटिव के तहत कैसे जो लॉयर्स हैं उनसे कनेक्ट कर पाएंगे। तो हमें पता है कि भारत सरकार ने बहुत सारी जगहों पे कॉमन सर्विस सेंटर्स खोल रखे हैं। ये ई गवर्नेंस का एक मैकेनिज्म है जहां पर कॉमन सर्विस सेंटर्स में एक ऐसा व्यक्ति होता है जो वेरियस सर्विसेज प्रोवाइड करवाता है जो इंटरनेट से एसोसिएटेड भी हो सकती हैं। चार लाख से ज़्यादा digitally enabled common service centres पूरे देश में हैं। तो कॉमन सर्विस सेंटर्स को ही एक नया टैग दे दिया गया, कानूनी सलाह सहायक केंद्र। इनसे कहा गया कि आप लोगों को अपने पास लेकर आइए और हम लॉयर्स से उनको कनेक्ट करेंगे। उन्हें अगर कोई प्री लिटिगेशन एडवाइस चाहिए तो वो हमसे ले लें और जो भी उनकी समस्या है उसके लिए सजेशंस ले लें। ये एक स्पेशल लॉग इन वीक को भी इंक्लूड करता है जिसमें कॉमन सर्विस सेंटर्स पे जाकर लोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो भी सर्विसेज हैं उन्हें एक्सेस कर सकते हैं। उम्मीदतन आपने ये आर्टिकल भी समझ लिया है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पद्म अवार्ड्स के बारे में है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने अभी हाल ही में 119 रेसिपिएंट्स को राष्ट्रपति भवन में पद्म अवार्ड्स दिए। पद्म अवार्ड्स इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है। इसमें कई अवार्ड्स आते हैं, अभी आप समझ लेंगे। इन्हें हर साल रिपब्लिक डे के दिन अनाउंस किया जाता है। उन्नीस सौ चौवन में, 1954 में इन्हें इंस्टीट्यूट किया गया था। उसके बाद ये लगातार साल दर साल दिए जाते रहे हैं। कुछ सालों में इन्हें सस्पेंड जरूर किया गया है, लाइक 1978, 79, 1993 एंड 1993 से लेकर 1997 के बीच में ये अवार्ड्स नहीं दिए गए हैं। ऑब्जेक्टिव ये है कि अगर किसी व्यक्ति ने किसी भी फील्ड में बहुत अच्छा काम किया है तो उन्हें ये अवार्ड दिए जाएं। ये कोई टाइटल नहीं है और रिसिपिएंट जो ये अवार्ड पाते हैं वो इसे सफिक्स या प्रीफिक्स के रूप में इस्तेमाल नहीं कर सकते अपने नाम के आगे या पीछे। यूजुअली ये जो अवार्ड्स हैं ये मार्च और अप्रैल में दे दिए जाते हैं, अनाउंसमेंट जनवरी में ही हो जाती है। लेकिन इस साल की जो सिचुएशन रही, मतलब कोविड का समय रहा, पॉसिबली इसी वजह से ये डिले हुआ है।
यहां पर तीन कैटेगरीज में ये अवार्ड दिए जाते हैं। इनमें सबसे सुप्रीम कैटेगरी है पद्म विभूषण की। अगर किसी व्यक्ति ने बहुत ही विशेष काम किया है, दैट इज एक्सेप्शनल, जो कि बहुत मुश्किल तौर पर कोई कर सकता है, तो पद्म विभूषण दिया जाता है। पद्म भूषण दिया जाता है किसी ने बहुत हाई ऑर्डर का विशेष काम किया है, विशेष सर्विस दी है। और पद्मश्री दिया जाता है किसी विशेष सर्विस के लिए। ध्यान दीजिएगा कि पद्म, पद्म अवार्ड्स तभी दिए जाते हैं जब किसी व्यक्ति ने कुछ ऐसा काम किया हो जिसमें सर्विस का एलिमेंट्स इन्वॉल्व हो, मतलब आपने समाज के लिए कुछ बेहतर किया है। पद्म विभूषण इस हायरार्की में सबसे ऊपर है, जैसा कि हम समझ ही चुके हैं। डिसिप्लिन, किसी भी डिसिप्लिन में इसे दिया जा सकता है, जैसे कि social work, art, science and engineering, trade and industry, medicine, literature, education, sport, civil service, किसी भी फील्ड में ये अवार्ड मिल सकते हैं। कौन डिसाइड करता है? एक पद्म अवार्ड कमेटी होती है जो रिकमेंड करती है कि किसे देना है किसे नहीं। प्राइम मिनिस्टर इस कमेटी में होते हैं और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया फाइनली ये अवार्ड प्रेजेंट करते हैं या जिन्हें प्रदान किया जाना है उन्हें प्रदान करते हैं। तो ये सारी बातें आपने पद्म अवार्ड के बारे में समझी।
हमारा next article world table tennis contender Lasko के बारे में है। देखिए, ये जो कंपटीशन है ये लास्को में हुआ, स्लोवेनिया में। स्लोवेनिया एक अफ्रीकन कंट्री है, वहीं पर एक लोकेशन है लास्को जहां पर ये कंपटीशन ऑर्गेनाइज किया गया था। ये है यूरोप का मैप। ये जो रेड कलर का आपको स्पॉट दिख रहा है यही है स्लोवेनिया। और ब्रॉड मैप देखना चाहते हैं तो इटली से लगता हुआ देश स्लोवेनिया आपको यहाँ पे दिख रहा है। ये क्रोएशिया के साथ बॉर्डर शेयर कर रहा है, ऑस्ट्रिया के साथ शेयर कर रहा है, ठीक है। तो लोकेशन आपने यूरोप में देख ली। यहीं पर जो लास्को जगह है वहां पर ये कॉम्पिटिशन हुआ। मनिका बत्रा और अर्चना गिरीश कामत इंडिया की ओर से इस चैंपियनशिप में जीत चुके हैं। वुमेन्स डबल में ये जीत हासिल हुई है। इस चैंपियनशिप को यानी कि वर्ल्ड टेबल टेनिस चैंपियनशिप को 1926 में स्टार्ट किया गया था। उन्नीस सौ सत्तावन के बाद ये हर दो साल में एक बार ऑर्गेनाइज किया जाता है। इसमें पांच इवेंट्स होते हैं। मेंस सिंगल, मेंस डबल मतलब दो लोग एक साथ खेलते हैं एक टीम में, वुमेन्स सिंगल और वुमेन्स डबल, और मिक्स्ड डबल होता है, मतलब मेल फीमेल दोनों ही एक टीम में होते हैं। हमारा next article leadership group for industry transition यानी कि लीड इट के बारे में है। लीड इट को इसका जो समिट है वो अभी हाल ही में ऑर्गेनाइज किया गया। इंडिया और स्वीडन ने इसे प्रेसाइड किया। इंडिया और स्वीडन ने इसे 2019 में न्यूयॉर्क में जो समिट हुई थी, यूएन सेक्रेटरी जनरल्स की क्लाइमेट एक्शन समिट जो हुई थी, उसी दौरान लॉन्च किया था। यहां पर स्वीडन के प्राइम मिनिस्टर, इंडिया और WEM वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, इन तीनों ने मिलकर ही इसे लॉन्च किया था। इसे होस्ट किया गया था स्टॉकहोम Environment इंस्टीट्यूट स्वीडन के द्वारा, यहीं इसका सेक्रेटेरिएट भी है। पर्पज यही है कि हम लो कार्बन ट्रांजिशन में जाएं। जो प्राइवेट सेक्टर की कंपनीज हैं, basically iron and steel companies, aluminium, cement and concrete companies, petrochemicals, fertilizers, bricks, heavy dust, heavy duty transport, ये ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जहां बहुत ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन होता है। ऐसे एमिशन को हमें रिड्यूस करना है। इसी उद्देश्य से लीड इट लाया गया था।
इसमें 16 कंट्रीज और 19 कंपनीज हैं जो शामिल हैं। इसमें डालमिया सीमेंट, महिंद्रा ग्रुप और स्पाइस जेट इंडिया से शामिल हैं, हिस्सा है इसका। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल अफगानिस्तान के हजारास के बारे में है। कई सारे हजारास अभी भी डिस्ट्रस्ट रखते हैं जो इंसर्जेंट टर्न्ड रूलर्स हैं, यानी कि तालिबान की सरकार जो अभी अफगानिस्तान में बनी है उनके प्रति। वो एथनिक पश्तून है। उन्हें ऐसा लगता है कि उन्हें अफगानिस्तान में कभी भी इक्वल ट्रीट नहीं किया जाएगा। हजारास काफी लंबे समय से एक परसिक्यूटेड कम्युनिटी रहे हैं अफगानिस्तान में। हजारास मेनली सिया मुस्लिम कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, जबकि तालिबान पश्तून्स हैं, यानी कि एथनिक पश्तून होने का मतलब यह है कि वो सुन्नी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। तो जब पिछली बार तालिबान की सरकार आई थी उस दौरान भी हजारास का काफी प्रोसिक्यूशन किया गया था। हजारास एथनिक और रिलीजियस माइनॉरिटी ग्रुप हैं जो कि सेंट्रल अफगानिस्तान के रीजन में रहते हैं, जिसे हजाराजात भी कहा जाता है। ये लोकेशन है हजाराजात की, यहाँ पर मेनली कॉन्सेंट्रेटेड हैं हजाराज। फर्दर ये माना जाता है कि चंगेज खान जो मंगोल एम्पायर का फाउंडर हुआ करता था, उसकी आर्मी ने जब कब्जा किया था अफगानिस्तान के रीजन में थर्टीन सेंचुरी के आसपास, तो ये जो हजारा कम्युनिटी के लोग हैं ये उन्हीं के, उसी मतलब चंगेज खान के ही वंशज हैं। थोड़े बहुत अंतर भी दिखते हैं, जैसे कि इनमें कुछ एशियाटिक फीचर्स मिलते हैं, इनका डायलेक्ट पर्शियन है जिसे आप हजारगी बोल सकते हैं। इसी वजह से ये कंट्री के बाकी लोगों से थोड़ा अलग भी हो जाते हैं। प्रोसिक्यूशन का ये भी एक महत्वपूर्ण कारण रहता है। हमारा next article bribery risk matrix 2021 के बारे में है। ये मैट्रिक्स अभी हाल ही में रिलीज किया गया। इसे रिलीज किया गया है ट्रेस के द्वारा। ट्रेस एक anti bribery standard setting organisation है, मतलब एक ऐसी संस्था जो बताती है कि किस देश में कितनी ज्यादा घूस ली जाती है या फिर करप्शन होता है। यहां पर मेनली जो फोकस में है वो है बिजनेस। जो बिजनेसमैन होते हैं उन्हें अलग-अलग लेवल पे अपना काम करवाने के लिए, जो कि फॉर्मल वे में होना चाहिए, पैसे देने पड़ते हैं। जब भी वो गवर्नमेंट के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स उनसे डिमांड करते हैं कि हम आपका ये पेपर तब फॉरवर्ड करेंगे जब आप हमें इतने पैसे देंगे। तो जो बिजनेस है वहां पर ब्राइबरी का क्या रिस्क है, एक सौ चौरानवे देशों में इसे इवेल्युएट किया गया। इसमें टेरिटरीज, ऑटोनॉमस और सेमी ऑटोनॉमस रीजन्स भी शामिल हैं। चार पैरामीटर्स इस्तेमाल किए गए। मतलब ये रिस्क तब क्या होता है जब कोई बिजनेस इंटरेक्ट करता है गवर्नमेंट के साथ। यहां पर सबसे ज्यादा ब्राइब के केसेस आते हैं। एंटी ब्राइबरी डिटरेंस, इस संबंध में क्या कानून बनाए गए हैं, ट्रांसपेरेंसी है कि नहीं नियम कानून में, और सिविल Society इस चीज को कैसे देखती है। क्या मिला? नॉर्थ कोरिया, तुर्कमेनिस्तान, वेनेजुएला और इरिट्रिया, यहां पर सबसे ज्यादा ब्राइबरी का रिस्क रहता है। डेनमार्क, नॉर्वे, फिनलैंड और स्वीडन ये कम रिस्क वाले देश हैं या बहुत कम रिस्क वाले देश हैं। इंडिया की पोजीशन खराब हुई है। 2020 में हमारी पोजीशन 77 थी और अब घटकर हो गई है 82nd। हम बयालीसवें पायदान पे चले गए हैं और ये हम 5 पायदान नीचे खिसक गए हैं। ठीक है। Migration and development brief report के बारे में है। वर्ल्ड बैंक ने अभी हाल ही में इस रिपोर्ट को रिलीज किया। इसमें ये, ये बताते हैं कि दुनिया के किस देश से ज्यादा लोग किस देश में जा रहे हैं।
और किस देश से पैसे किस देश में कितनी मात्रा में जा रहे हैं, यानी कि रेमिटेंसेस। रिपोर्ट को प्रिपेयर किया जाता है माइग्रेशन एंड रेमिटेंसेस यूनिट जो है डेवलपमेंट इकोनॉमिक इकोनॉमिक्स यानी कि डीईसी की उसके द्वारा। डीईसी एक premier research and data arm है वर्ल्ड बैंक की। इनका काम होता है डेटा कलेक्ट करना। उद्देश्य ये होता है कि हम जो दुनिया भर में डेवलपमेंट्स हो रहे हैं उन्हें अपडेट करें। किस संबंध में, माइग्रेशन कैसा है, किस देश से किस देश में लोग ज्यादा जा रहे हैं, रेमिटेंसेस का फ्लो कैसा है। मतलब रेमिटेंस का मतलब ये होता है जैसे इंडिया से अगर कुछ लोग यूएसए में जॉब करने गए हैं तो अपने फैमिली मेंबर्स को पैसे भेजते हैं, इसे ही रेमिटेंस कहा जाता है। इंडिया दुनिया का सबसे ज्यादा रेमिटेंस अवेल करने वाला देश है, बिकॉज इंडिया में एक कल्चर है, यहाँ पे लोग फैमिली को, रिश्तेदारों को काफी तवज्जो देते हैं। भले ही वो किसी और देश में चले जाएं, लेकिन वो अपने फैमिली, दोस्तों और रिश्तेदारों को पैसे जरूर से भेजते हैं। इसी वजह से इंडिया में रेमिटेंसेस का फ्लो बना रहता है और देशों की तुलना में। ये रिपोर्ट हर छह महीने पे तैयार की जाती है, यानी कि साल में दो बार। क्या निकल के आया? ऑब्वियसली इंडिया लार्जेस्ट रिसिपिएंट है रेमिटेंसेस का। 2020 में हमें मिले थे 83 बिलियन डॉलर, 21 में मिले हैं 87 बिलियन डॉलर। उम्मीद यह है कि 2022 में मिलेंगे 89.6 बिलियन डॉलर। कोविड की वजह से कई सारे काम करने वाले लोग गल्फ कंट्रीज से इंडिया आ गए हैं, वो वापस जाएंगे, रेमिटेंसेस बढ़ेंगे। यूएस बिगेस्ट सोर्स रहा इंडिया के लिए रेमिटेंस अवेल करने का। जो भी रेमिटेंस आए हैं उसका 20% तो हमें यूएसए से ही मिला है। इंडिया के बाद नंबर है रेमिटेंस अवेल करने की श्रेणी में चाइना, मैक्सिको, फिलीपींस और इजिप्ट का।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल नीरासारा स्वयं शासित वेधशाला के बारे में है। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी कि आईआईटी कानपुर ने एक एक्वेटिक ऑटोनॉमस ऑब्जर्वेटरी तैयार की है। नाम दिया है नीरासारा स्वयं शासित वेधशाला। ये गंगा नदी की हेल्थ को मॉनिटर करेगा। नाम पर जाइए पहले, स्वयं शासित। स्वयं शासित होने का मतलब यह है कि आपको अलग से इसे कोई एनर्जी सोर्स नहीं देना होगा। ये एक प्रकार का ऑब्जेक्ट होगा जो आधा पानी के भीतर होगा और आधा तैरता रहेगा। इसका काम होगा पानी की क्वालिटी को चेक करना, पानी कितना साफ कितना सही है, मेटल्स तो नहीं है, ऑक्सीजन पानी में है कि नहीं है, मेटल्स तो नहीं है, ये सब पता करेगा। इसे एनर्जी कहां से मिलेगी? ये स्वयं शासित है, मतलब आपको इसे अलग से एनर्जी नहीं देनी है। एक तो इस पर सोलर पैनल्स लगे होंगे, सोलर वोल्टिक बैटरीज होंगी जिसकी मदद से ये दिन में एनर्जी इकट्ठा कर लेगा। दूसरा, पानी का जो फ्लो है उसके माध्यम से भी ये एनर्जी इकट्ठा कर लेगा। तो मतलब ये स्वयं शासित है, आपको बाहर से एनर्जी नहीं देनी है, ये खुद के काम करने की एनर्जी खुद ही तैरते हुए बना लेगा। और ये वेधशाला की तरह काम करेगा, ऑब्जर्वेटरी की तरह काम करेगा। इसे डेवलप किया है department of science and tech की हेल्प से, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और Indo US science and technology forum, इन सभी लोगों ने इसमें मदद दी है। ये लो कॉस्ट है, पानी की क्वालिटी को अच्छे से मॉनिटर कर सकता है और जो भी डेटा ये कलेक्ट करेगा इसे ये वेब बेस्ड मैकेनिज्म के माध्यम से जो आईआईटी कानपुर है उसे सौंप देगा।
वर्क, इसमें कुछ सेंसर्स लगाए गए हैं जो सैंपल्स इकट्ठा करेंगे। ये आधा पानी में रहेगा, सेमी सबमर्सिबल का मतलब यही है, हर वेदर में काम कर सकता है, रोबस्ट है, परफेक्टली स्टेबल है, बहुत कम खर्च वाला है। इसे तीन पैरामीटर्स के जरिए इवेलुएट करता है ये वेधशाला। एक तो ये देखेगा कि पीएच यानी कि पानी की एसिडिटी या एल्कलिनिटी कैसी है, पानी एसिडिक तो नहीं है, कंडक्टिविटी मेटल्स की क्या कंडीशन है, और ऑक्सीजन यानी कि डिजॉल्व ऑक्सीजन कितना है। हर पंद्रह मिनट में डेटा कलेक्ट करके रिपोर्ट कर देगा इंस्टीट्यूट को। सिग्निफिकेंस ये है कि जो वेरियस फ्लड्स, फ्रिक्वेंट फ्लड्स आते हैं, फोम हमने देखा यमुना नदी में आ गया था, पानी टॉक्सिक हो जाता है, अनएक्सपेक्टेड वाटर लेवल का राइज देखने को मिलता है, नदियां पोल्यूट हो रही हैं, इन सब की जानकारी हमें इससे मिल जाएगी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पीएनएस टुगरिल के बारे में है। चाइना ने अभी हाल ही में इसे बनाकर पाकिस्तान को सौंप दिया है। ये फर्स्ट टाइप है zero fifty four A oblique P frigate का। फ्रिगेट मतलब ये एक वॉरशिप है, जंगी जहाज है। चाइना के state ship builders corporation limited ने इसे बनाया है। चाइना ने इसके पहले भी कई सारे फ्रिगेट पाकिस्तान को सौंपे हैं, लेकिन अभी तक ये सबसे एडवांस फ्रिगेट है जो पाकिस्तान को चाइना की ओर से मिला है। इसमें वर्ल्ड क्लास स्टेल्थ कैपेबिलिटी है, मतलब ये आसानी से रडार वगैरह को अवॉइड कर सकता है। हाईली कैपेबल है, surface to surface, surface to air, under water fire power रखता है। लंबी रेंज की मिसाइल्स भी फायर कर सकता है। स्टेट ऑफ आर्ट कैनन्स हैं, एडवांस कैनन्स हैं जो मल्टीपल राउंड फायर कर सकते हैं विद इन मिनट। इसके पास state of art battle management system भी है जो इसकी फाइटिंग कैपेबिलिटी को बढ़ा देगा। अगर आपके ऐसी कंट्री के पास, पड़ोसी देश के पास, जिसके साथ आपकी पास्ट में लड़ाई हो चुकी है, वर्तमान में एनमिटी है, कोई एडवांस फ्रिगेट या हथियार जा रहा है, तो डेफिनेटली हमें वॉच करना चाहिए और उसके बारे में जानकारी रखनी चाहिए।
हमारा next article India international science festival के बारे में है। मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस का ये एक इनिशिएटिव है। इसका सेवेंथ एडिशन अभी हाल ही में ऑर्गेनाइज किया गया। इसे ऑर्गेनाइज किया जाता है jointly by ministry of science and tech, ministry of earth sciences and Vigyan Bharati. Vibha कहा जाता है शॉर्ट में ही। विज्ञान भारती क्या है, विज्ञान भारती क्या है, ये मैं भी आपको बता दूंगा। पर्पज ये है कि इंडिया में हम साइंस को सेलिब्रेट करें और कोशिश करें कि लोग साइंस से जुड़े, इनोवेशन लेकर आएं, साइंटिफिक टेम्पर को डेवलप करें। इसका पहला एडिशन 2015 में था। आई रिपीट, इसका पहला एडिशन 2015 में था, आपको याद रखना है। 2020 में इसका छठा एडिशन था और वर्तमान में 2021 का इसका सातवां एडिशन है। ये याद रखना जरूरी होता है कि कोई इनिशिएटिव कब शुरू हुआ और अभी जो चल रहा है वो उसका कौन सा एडिशन है या कौन से नंबर पे है। नोडल एजेंसी है national centre for polar and ocean research. I repeat, nodal agency है national centre for polar and ocean research. ये एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के तहत। थीम रही celebrating creativity in science, tech, innovation and prosperous India. IISF 2021 ये हाइब्रिड मॉडल में ऑर्गेनाइज किया गया है, मतलब वर्चुअली भी और कोई अगर इन पर्सन भी वहां जाना चाहता है तो जा सकता है, कोई मना ही नहीं है।
सिग्निफिकेंस ये है कि इंडिया का जो एक लॉन्ग टर्म विजन है कि हम इंडिया में साइंटिफिक टेम्पर को और बढ़िया करेंगे, लोग नए नए टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन की ओर अट्रैक्ट हों, इसी उद्देश्य से ये फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया जाता है। विज्ञान भारती के बारे में बात करते हैं, जिस पर मैंने भी कहा था कि अभी हम बात करेंगे। एक्चुअली में विज्ञान भारती की शुरुआत एक मूवमेंट के तौर पे हुई थी, जिसे नाम दिया गया था स्वदेशी साइंस मूवमेंट, मतलब भारत में हम साइंस के डेवलपमेंट को प्रमोट करें। इसे आईआईटी बेंगलुरु के कुछ एमिनेंट साइंटिस्ट ने शुरू किया था। गाइडेंस था प्रोफेसर के आई वसु जी का। ये जो मूवमेंट था ये धीमे धीमे मोमेंटम अचीव करने लगा और इसकी प्रेजेंस नेशनल लेवल पे हो गई। 1991 में डिसाइड किया गया कि स्वदेशी साइंस मूवमेंट को ऑल इंडिया लेवल पे एक्सपेंड करते हुए इसका नाम विज्ञान भारती रख दिया जाएगा। तो आपने समझा कि ये एक मूवमेंट के रूप में स्टार्ट हुआ और 1991 में इसे नाम दे दिया गया विज्ञान भारती। इसका कोर ऑब्जेक्टिव यही था कि हम यंग साइंटिस्ट को मोटिवेट करें कि वो क्रिएटिव और ओरिजिनल साइंटिफिक आइडियाज की ओर आगे बढ़ें। ये हेडक्वार्टर्ड है न्यू दिल्ली में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल दुआरे राशन स्कीम के बारे में है। दुआरे का मतलब घर के बाहर जो हिस्सा होता है, जिसे कई बार द्वार या दुआर कह दिया जाता है, उसी से है। इसका मतलब है राशन एट डोर स्टेप, आपके घर के सामने आपको राशन मिल जाए। ये बहुत ही बढ़िया इनिशिएटिव मैं कहूंगा अगर इसे सक्सेसफुली एग्जीक्यूट कर दिया जाए। एम्बिशियस इनिशिएटिव है जो वेस्ट बंगाल के चीफ मिनिस्टर हैं उनका। दुआरे राशन ये जो स्कीम है, जैसे होता क्या है कि एक ग्राम सभा बहुत बड़ी होती है और उस ग्राम सभा में एक जगह पे राशन मिलता है, तो जो गांव के लोग होते हैं उन्हें कई बार 1.5 किलोमीटर, 2 किलोमीटर या कई बार उससे ज्यादा भी ट्रेवल करना पड़ता है राशन लेने के लिए। कई बार जो परिवार में महिलाएं हैं उन्हें इतनी दूर पैदल जाना होता है और राशन थोड़ा भारी भी होता है। जैसे अगर आप जाते हैं आपको 20-25 किलो अनाज मिल जाता है तो उसे लाना काफी मुश्किल हो जाता है। ये प्रॉब्लम ना आए, इसीलिए बंगाल के चीफ मिनिस्टर ने ये इनिशिएटिव लॉन्च किया। इसमें होगा ये कि लोगों के घर के नजदीक तक राशन को पहुंचा दिया जाए ताकि उन्हें बहुत दूर ट्रेवल ना करना पड़े। उद्देश्य क्या है? देखिए, वेस्ट बंगाल में 21,000 राशन डीलर्स हैं। सरकार क्या करने वाली है, वो हर एक राशन डीलर को 1 लाख की सब्सिडी देंगे। क्यों देंगे? ताकि वो एक डिलीवरी व्हीकल खरीद सकें। भाई अगर उन्हें लोगों के घरों के नजदीक तक राशन ले जाना है तो कैसे ले जाएंगे? गाड़ी चाहिए ना। तो जो भी गाड़ी वो खरीदेंगे उस पर उन्हें 1 लाख की सब्सिडी मिल जाएगी। अब लेकर कौन जाएगा? जो राशन बांटता है वही लेकर जाएगा। वो ये काम कैसे करेंगे, उनके पास ऑलरेडी काम है। तो वो 2 लोगों को रिक्रूट कर सकते हैं एज एन असिस्टेंट, और उनकी जो भी सैलरी दी जाएगी उसका आधा सरकार अपनी ओर से दे देगी। तो कुल मिला के कुछ एक कदम आगे बढ़ाएंगे वो राशन डीलर्स और एक कदम सरकार आगे बढ़ाएगी और लोगों के घरों के नजदीक तक राशन पहुंचा दिया जाएगा। र-, जो व्हीकल है उसे इतनी दूर तक लेकर जाया जाएगा कि किसी भी व्यक्ति को राशन लेने के लिए 500 मीटर से ज्यादा ट्रेवल ना करना पड़े। उम्मीद है कि इससे 10 करोड़ लोगों को फायदा मिलेगा। तो इसका आप मीन्स में भी मेंशन कर सकते हैं गुड गवर्नेंस के फॉर्म में या फिर कोई एग्जाम्पल देते वक्त।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंज के बारे में है। Ministry of housing and urban affairs का इनिशिएटिव है, महुआ का इनिशिएटिव है। वीक लॉन्ग अवेयरनेस कैंपेन है। हम लोगों को बताएंगे कि जो सेप्टिक टैंक की गंदगी साफ की जाती है उसमें जो भी लोग इन्वॉल्व होते हैं, अगर वो मैनुअली ये काम करते हैं तो उनकी जान को खतरा होता है, बिकॉज कई सारी जहरीली गैसें उसमें से कई बार गैसेस निकल जाती हैं। तो सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंज में यानी कि एसएससी में जो वर्ल्ड टॉयलेट डे है नाइनटीन्थ नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है हर साल, इसमें हम लोगों को अवेयर करेंगे, स्वच्छ अमृत दिवस रन किया जाएगा, लोगों को बताएंगे कि इस प्रकार की प्रैक्टिसेस को हमें छोड़ना है। तो क्या मतलब जो सफाई कर्मी हैं, जो सफाई किया करते हैं, इसमें बात क्या की जा रही है कि हम मैकेनाइज्ड क्लीनिंग करें, मतलब मशीन्स का इस्तेमाल करें, ना कि मैनुअल क्लीनिंग करें। तो क्या जब हम मैकेनाइज्ड क्लीनिंग करेंगे तो जो ये सफाई कर्मी हैं इनकी जॉब चली जाएगी, इनके पास काम नहीं होगा सेप्टिक टैंक या सीवर साफ करने का। पूरा मामला ये नहीं है, मामला ये है कि हम लोगों को अवेयर करें कि जो क्लीनिंग की जाती है मैनुअली ये कितनी खतरनाक होती है। इसमें एक कंपोनेंट ये है कि इसमें लोन मेला ऑर्गेनाइज किया जाएगा, मतलब जो एग्जिस्टिंग सफाई कर्मीज हैं वो लोन ले सकते हैं और इस लोन के माध्यम से वो सीवर या सेप्टिक टैंक क्लीन करने वाले मशीन या इक्विपमेंट खरीद सकते हैं जिसका इस्तेमाल वो क्लीनिंग में करें। उनकी जान को खतरा नहीं होगा, उनकी जॉब भी नहीं जाएगी। हम इंफ्रा क्रिएशन करेंगे ताकि मैकेनाइज्ड क्लीनिंग बढ़िया से हो सके। डेडिकेटेड हेल्पलाइन नंबर भी रहेगा वन फोर फोर टू जीरो। कहीं पर सेप्टिक टैंक फुल हो गया है, ओवरफ्लो हो रहा है तो आप कॉल कर दीजिए, तो जो भी कर्मी है वो वहां पे पहुंच जाएंगे, उनके पास मशीन्स होंगी, उसका इस्तेमाल करके वो उसे साफ कर देंगे। और किन शहरों में ये प्रैक्टिसेस कितनी बढ़िया से चल रही हैं, इसके बेसिस पे सिटीज को अवार्ड भी किया जाएगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल गैलेंट्री अवार्ड्स के बारे में है। गैलेंट्री अवार्ड्स का मतलब है वीरता अवार्ड। अगर किसी व्यक्ति ने बहुत ज्यादा शौर्य या वीरता का परिचय दिया है तो ये अवार्ड उन्हें दिया जाता है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने अभी हाल ही में गैलेंट्री अवार्ड्स दिए हैं दो हज़ार इक्कीस के लिए। गैलेंट्री अवार्ड्स क्यों दिए जाते हैं? वीरता पुरस्कार या गैलेंट्री अवार्ड्स ऑनर करने के लिए दिया जाता है किसी भी सोल्जर, पर्सनल या ऑफिसर की ब्रेवरी और सेक्रीफाइस को। वो आर्म फोर्सेस से बिलोंग करते हुए हो सकते हैं या कई बार ये अवार्ड सिविलियंस को भी दिए जाते हैं अगर उन्होंने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करेज दिखाया है तो। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस इसके लिए एप्लीकेशन साल में दो बार इनवाइट करती है। ये एप्लीकेशंस आर्म फोर्सेस को देने होते हैं और union ministry of home affairs को देने होते हैं कि वो किसे चाहते हैं कि ये अवार्ड्स दिए जाएं और उनके कंट्रीब्यूशन को भी मेंशन करते हैं। फर्दर साल में दो बार ये अवार्ड्स दिए जाते हैं, एक तो रिपब्लिक डे के ओकेशन पे और दूसरा इंडिपेंडेंस डे के ओकेशन पे। इन अवार्ड्स की हिस्ट्री क्या है? देश की आजादी के बाद ही पहले तीन गैलेंट्री अवार्ड्स बनाए गए। इसके पहले कि मैं आपको इन अवार्ड्स के बारे में बताऊं, मैं आपको इसका क्लासिफिकेशन बताना चाहता हूं। इन अवार्ड्स को आप दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, वॉर टाइम गैलेंट्री अवार्ड्स और पीस टाइम गैलेंट्री अवार्ड्स। नाम से स्पष्ट है, ऐसे अवार्ड्स जो किसी व्यक्ति को उस समय वीरता दिखाने के लिए दिए जाएंगे जब युद्ध की स्थिति हो, युद्ध चल रहा हो, और ऐसे अवार्ड्स जो पीस टाइम में किए गए किसी वीरता के काम के लिए दिए जाएं।
ऐसे अवार्ड्स जो वॉर टाइम गैलेंट्री के लिए दिए जाते हैं वो हैं परमवीर चक्र, महावीर चक्र और वीर चक्र। परमवीर चक्र गैलेंट्री अवार्ड्स में सबसे सुप्रीम माना जाता है। सेकंड नंबर पे महावीर चक्र और थर्ड नंबर पे वीर चक्र हायरार्की में आते हैं। ये केवल तभी दिए जाते हैं जब किसी व्यक्ति ने वॉर के टाइम पर बहुत ज्यादा वीरता या शौर्य का परिचय दिया हो। ये मरणोपरांत भी दिए जा सकते हैं। पीस टाइम गैलेंट्री अवार्ड, इसमें आते हैं अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र। इसके अलावा तीनों ही सेनाएं अपने अपने मेडल्स भी देते हैं, जैसे कि सेना मेडल, नौसेना मेडल और वायुसेना मेडल। सेना मेडल आर्मी देती है, नौसेना मेडल नेवी देती है और वायुसेना मेडल एयरफोर्स दिया करती है। इसकी हिस्ट्री अब समझते हैं। परमवीर चक्र, महावीर चक्र और वीर चक्र जो वॉर टाइम गैलेंट्री अवार्ड्स हैं, इन्हें 26 जनवरी 1950 को इंस्टीट्यूट किया गया और कहा गया कि ये 15 अगस्त 1947 से ही एप्लीकेबल होंगे। मतलब उसके बाद जिसने भी वीरता दिखाई है वो इस अवार्ड के लिए एलिजिबल होगा। उसके बाद तीन और अवार्ड्स बनाए गए, अशोक चक्र क्लास 1, अशोक चक्र क्लास 2 और अशोक चक्र क्लास 3। लेकिन बाद में 4 जनवरी, ये देखिए बने तो 1952 में थे, लेकिन लेटर ऑन जनवरी 1967 में इनका नाम बदल दिया गया और नाम रख दिया गया अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र। तो आप ये गैलेंट्री अवार्ड समझ चुके हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एल सल्वाडोर के बिटकॉइन सिटी के बारे में है। एल सल्वाडोर ने अभी अनाउंस किया है कि वो एक बिटकॉइन सिटी बनाएंगे। इसके पहले उन्होंने बिटकॉइन को लीगल टेंडर डिक्लेयर कर दिया था, मतलब उसे कोई लेने से मना नहीं कर सकता। जो बिटकॉइन सिटी ये बनाने वाले हैं, इस सिटी को बनाने का खर्चा कहां से आएगा? इसका खर्चा पूरा करने के लिए ये 1 बिलियन बिटकॉइन बॉन्ड जारी करेंगे और इसी बॉन्ड से इस सिटी को बनाया जाएगा। इसी सिटी में ये बिटकॉइन माइनिंग का एक प्रॉपर सिस्टम स्टैब्लिश करेंगे जहां पर बिटकॉइन को माइन किया जाएगा। बिटकॉइन को माइन करने के लिए हमें बहुत ही हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटर की आवश्यकता पड़ती है, जहां पे हमें कॉम्प्लेक्स मैथमेटिकल कैलकुलेशंस को सॉल्व करने होते हैं बिटकॉइन को जनरेट करने के लिए। तो एल सल्वाडोर में ये बिटकॉइंस जनरेट किए जाएंगे। लोकेशन देखिए, ये है एल सल्वाडोर, ये है नॉर्थ अमेरिका जहां पे यूएसए और मैक्सिको है, ये है साउथ अमेरिका, बीच में आता है सेंट्रल अमेरिका जहां पर छोटे-छोटे कई सारे देश हैं। वहीं पर यह है ग्वाटेमाला, ये है बेलीज और यहां पर आता है एल सल्वाडोर, ठीक है, जहां मैं मार्क कर रहा हूं। इसके ईस्ट की ओर आता है होंडुरास। अब ये जो सिटी ये बनाने वाले हैं, एक्चुअली में यहाँ पे एक गल्फ है, उस गल्फ को कहा जाता है गल्फ ऑफ फोंसेका, और इसी गल्फ के नजदीक में यहाँ पे है, देखिए एक वॉल्केनो का नाम यहाँ पे बताया गया है, दैट इज कॉन्चागुआ वॉल्केनो। तो कॉन्चागुआ वॉल्केनो यहाँ पे है और यहीं पर इस सिटी को बनाया जाएगा। इसी वॉल्केनो की थर्मल एनर्जी का इस्तेमाल इस सिटी की एनर्जी नीड्स को पूरा करने के लिए किया जाएगा। इन्होंने पायलट बिटकॉइन माइनिंग वेंचर भी स्टार्ट किया था एल सल्वाडोर में इसके पहले।
टेकापो वोल्केनो के पास। क्योंकि जो हाई परफॉर्मिंग कंप्यूटर होते हैं उन्हें बहुत ज़्यादा एनर्जी चाहिए होती है, बिजली चाहिए होती है, तो ये वोल्केनो की थर्मल पावर से बिजली बनाते हैं, जिसका इस्तेमाल इन हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटर में किया जाता है बिटकॉइन माइनिंग के लिए। हमारा next article global nutrition report 2021 के बारे में है। अभी हाल ही में इसे रिलीज किया गया है। मल्टी स्टेक होल्डर इनिशिएटिव है, कई सारे स्टेक होल्डर्स एक साथ आते हैं, जिसमें एक स्टेक होल्डर ग्रुप होता है, अलग अलग एंटिटीज उसका हिस्सा होती हैं, एक इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट ग्रुप होता है और एक रिपोर्ट सेक्रेटेरिएट भी होता है। ये सब मिलकर इस रिपोर्ट को तैयार करते हैं। 2013 में पहला nutrition for growth initiative summit हुआ था, एन फोर जी समिट। उसी दौरान प्लान किया गया था कि हम ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट तैयार करेंगे। पर्पज यही है कि हम एक इंडिपेंडेंट असेसमेंट करते हैं कि दुनिया भर में न्यूट्रिशन की क्या स्थिति है, लोगों को बढ़िया खाना मिल पा रहा है, नहीं मिल पा रहा है, उसका पूरा डेटा मिल जाता है। इंडिया के बारे में क्या निकल के आया? इंडिया में रहने वाली आधे से ज्यादा महिलाएं जिनकी उम्र 15 से उनचास, फिफ्टीन टू फोर्टी नाइन के बीच है, वो एनेमिक है, मतलब कि उन्हें प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलता। इंडिया ने चाइल्डहुड वेस्टिंग के फील्ड में कोई प्रोग्रेस नहीं किया है, बल्कि सिचुएशन खराब हो रही है। वेस्टिंग का मतलब ये होता है कि हाइट के हिसाब से बच्चे का वेट नहीं होता। 17% बच्चे जिनकी उम्र 5 वर्ष से कम है वो वेस्टिंग का शिकार हैं। स्टंटिंग की बात करें तो इसमें इंडिया ने प्रोग्रेस तो की है। स्टंटिंग का मतलब ये होता है कि उम्र के हिसाब से बच्चे की हाइट नहीं बढ़ती, लेकिन फिर भी 5 साल से कम उम्र के 34% बच्चे ऐसे हैं जो अभी भी स्टंटिंग का शिकार हैं।
हमारा next article World Congress on Disaster Management के बारे में है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने वर्चुअली इनॉग्रेट किया है पांचवां World Congress on Disaster Management 24 November 2021 को। ये इनिशिएटिव किसका है? ये इनिशिएटिव है DMICS का। फुल फॉर्म है Disaster Management Initiative and Convergence Society. ये Society हैदराबाद में हेडक्वार्टर्ड है। उन्होंने ही ये इनिशिएटिव लिया हुआ है वर्ल्ड कांग्रेस का। क्या काम है इस वर्ल्ड कांग्रेस में, हम करते क्या एग्जैक्टली? इस वर्ल्ड कांग्रेस में सभी लोग एक साथ मिल बैठते हैं। यहाँ पर साइंस, पॉलिसी और प्रैक्टिसेस तीनों को एक साथ जोड़ा जाता है। जो हमारे पास साइंटिफिक नॉलेज है, जो गवर्नमेंट की तरफ से पॉलिसीज बनाई जाती हैं और जो प्रैक्टिसेस ऑप्ट की जाती हैं, हम उन्हें इस तरीके से एड ऑन करें कि जो भी डिजास्टर से रिलेटेड रिस्क हैं हम उन्हें अच्छे से समझ पाएं, एडवांस में जो भी एक्शंस रिक्वायर्ड हैं उन्हें ले पाएं, ताकि रेजिलियंस क्रिएट किया जा सके। रेजिलियंस का मतलब होता है डिजास्टर्स को सहने की क्षमता, उनके प्रति हमारी तैयारी, हम उसे बेहतर बना सकें। थीम रही technology, finance and capacity for building resilience to disaster in context of COVID nineteen. क्या हाईलाइट्स रही? यहाँ पे फोकस किया गया इफेक्टिव रिस्पॉन्स मैकेनिज्म पर। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा जहां पर हम ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस कैसे एड्रेस किया जाए इस पर बातचीत करेंगे। नेचुरल डिजास्टर्स, ये एक्चुअली में सागर जो हमारा इनिशिएटिव है security and growth for all in region, इसका भी एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। अगर आप देखें तो इंडियन ओशन रीजन में अगर कहीं भी कोई भी घटना हो तो सबसे पहले रिस्पॉन्ड करने वाला देश इंडिया होता है, चाहे वो ह्यूमैनिटेरियन या फिर टेक्निकल एड हो।
इंडिया लगातार ह्यूमैनिटेरियन एड और डिजास्टर रिलीफ कंडक्ट करता रहता है ताकि वेरियस कंट्रीज आपस में कोऑपरेट कर सकें ऐसे स्थिति से निपटने के लिए। तो ये जो वर्ल्ड कांग्रेस है ये कलेक्टिव सोल्यूशन देता है कि हम ग्लोबल चैलेंजेस को कैसे हैंडल कर सकते हैं कोविड नाइनटीन के बाद के समय में या बाद की दुनिया में। Next article state of food and agriculture report 2021 के बारे में है। शॉर्ट में आप इसे सोफा रिपोर्ट बोल सकते हैं। इसे रिलीज किया गया है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन यानी कि फाओ के द्वारा। Making agri food system more resilient to shocks and stresses, ये इसकी थीम है। याद रख सकते हैं आप, जैसे नॉर्मल आप सोफा इमेजिन करिए, उसमें फोम होता है जिससे वो सोफा बना होता है, तो आप एक मान सकते हैं कि इस सोफा में फोम नहीं है बल्कि फाओ है। तो सोफा इस रिपोर्ट को रिलीज किया है फाओ ने, यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने। ये फाओ का एक एनुअल फ्लैगशिप रिपोर्ट है जहां पर वो साइंस बेस्ड असेसमेंट करते हैं उन सभी इंपॉर्टेंट इश्यूज का जो फूड एंड एग्रीकल्चर से एसोसिएटेड हैं। हम पता करते हैं कि फूड की नीड कहां कैसे पूरी हो रही है। यहां पे एक इंपॉर्टेंट कीवर्ड है एग्री फूड सिस्टम। क्या मतलब है इस कीवर्ड एग्री फूड सिस्टम का? Agri food system web of activities को इन्वॉल्व करता है, मतलब इसमें कई सारी एक्टिविटीज शामिल होती हैं। फूड है, इसका मतलब ये केवल नहीं है कि केवल एग्रीकल्चर, एग्री फूड है तो एग्रीकल्चर से ओरिजिनेट होने वाला फूड, सिर्फ मामला इतना नहीं है, बल्कि एग्रीकल्चर से जो कुछ हमें मिलता है, चाहे वो फूड हो या फिर नॉन फूड हो, वो सभी इसका हिस्सा बन जाते हैं। उनका केवल प्रोडक्शन ही नहीं बल्कि उनका स्टोरेज, उनकी प्रोसेसिंग, ट्रांसपोर्टेशन, डिस्ट्रीब्यूशन और कंजम्पशन, इन सभी को मिलाकर बनता है agri food system. Agri food system हर साल 11 बिलियन टन फूड जनरेट करता है। 32 मिलियन टन नेचुरल फाइबर और 4 बिलियन टन वुड भी इसी एग्री फूड सिस्टम के द्वारा ओरिजिनेट हर साल किया जा रहा है। क्या निकल के आया फाइंडिंग्स में? फाइंडिंग्स में ये निकल के आया कि दुनिया भर में क्वार्टर ऑफ एम्प्लॉयमेंट यानी कि 25% जो एम्प्लॉयमेंट है वो इसी एग्री फूड सिस्टम से ओरिजिनेट हो रहा है। यहां मामला केवल एग्रीकल्चर का नहीं है बल्कि एग्रीकल्चर से एसोसिएटेड जो और एक्टिविटीज हैं, जैसे मैंने आपको बताया स्टोरेज, प्रोसेसिंग, ट्रांसपोर्टेशन, इसमें भी जो एम्प्लॉयमेंट इन्वॉल्व है उसे भी हम यहां काउंट कर रहे हैं। सब सहारन अफ्रीका में अगर आप जाएंगे तो आधे से ज्यादा आबादी एग्री फूड सिस्टम में इन्वॉल्व है, एम्प्लॉयड है, और लो इनकम कंट्रीज में 60% पॉपुलेशन आपको एग्री फूड सिस्टम में एम्प्लॉयड दिखेगी। इसका एक एस्टिमेशन के अकॉर्डिंग जो ग्रॉस वैल्यू है एग्रीकल्चर आउटपुट का, 2018 का डेटा हमारे पास राइट now available है, दैट इज 3.5 ट्रिलियन। अब एग्री फूड सेक्टर की बात करते हैं ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन के टर्म्स में। जैसे ग्रीन हाउस गैस का एमिशन दो सोर्सेज से हो सकता है, एक तो नेचुरल और दूसरा मैन मेड, जिसे आप एंथ्रोपोजेनिक भी बोल सकते हैं।
तो जो एंथ्रोपोजेनिक ग्रीन हाउस गैस का एमिशन होता है उसका वन थर्ड एमिशन आपको अकेले एग्री फूड जो पूरा सिस्टम है उसी से मिल जाएगा। ये हेडिंग यहाँ पे गलत है, ठीक है। फर्दर अर्थ पे जो भी लैंड एरिया है उसका 37% ये जो हमारा एग्री फूड सेक्टर है वो कवर कर लेता है। फाओ के बारे में बात करते हैं। फाओ एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूएन की, जो कोशिश करती है कि हंगर को डिफीट किया जाए। हेडक्वार्टर्ड है इटली के रोम में। 1945 में इसे बनाया गया था। फाओ का गोल है कि सभी लोगों के लिए फूड सिक्योरिटी को इंश्योर किया जाए, सभी लोगों के पास हाई क्वालिटी फूड अवेलेबल हो ताकि वो हेल्दी लाइफ जी सकें। इंडिया फाओ का मेंबर है, ये आपको याद रखना है। इंडिया फाओ का मेंबर है।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.